नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं इलेक्ट्रिशियन थ्योरी के 1000 एमसीक्यू सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर तीन के बारे में। तो आज का यह टेस्ट नंबर तीन होगा जो कि आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो आपको बता दूं कि पिछले दो वीडियो में अपन ने एक से पचास तक के क्वेश्चन देख लिए थे। अब आज के इस वीडियो में अपन आगे के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन दे रखा है, भूमिगत केबल में उत्पन्न होने वाले संभावित दोष कौन-कौन से हैं। इनमें से आपको ये बताना है कि भूमिगत केबल में उत्पन्न होने वाले संभावित दोष कौन-कौन से हो सकते हैं, जिनमें ऑप्शन दे रखा है लघु परिपथ दोष, बी दे रखा है खुला परिपथ दोष, सी दे रखा है विद्युत रोधक का नष्ट होना, डी दे रखा है उपरोक्त सभी। तो इनमें से भूमिगत अर्थात अंडरग्राउंड केबल होती है उसमें उत्पन्न होने वाले संभावित दोष कौन-कौन से हो सकते हैं, इफेक्ट कौन-कौन से हो सकते हैं। तो जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से, फटाफट से कमेंट करके बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लघु परिपथ दोष भी हो सकता है, खुला परिपथ दोष भी हो सकता है और विद्युत रोधक का नष्ट होना भी हो सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। भूमिगत केबल में कौन-कौन से उत्पन्न दोष हो सकते हैं, ये सभी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है लैप वाइंडिंग प्रयोग की जाती है। लैप वाइंडिंग होती है वह कहाँ प्रयोग की जाती है? निम्न वोल्टेज मशीनों के लिए, बी दे रखा उच्च विद्युत धारा क्षमता वाली मशीनों के लिए, सी दे रखा ए व बी दोनों के लिए, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो लैप वाइंडिंग होता है उसका प्रयोग कहाँ किया जाता है? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा निम्न वोल्टेज वाली मशीनों के लिए भी किया जाता है, वह उच्च विद्युत धारा क्षमता वाली मशीनों के लिए भी किया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है वह कौन सा पदार्थ है जिसका प्रतिरोध गुणांक शून्य तापमान होता है? वह कौन सा पदार्थ है जिसका प्रतिरोध गुणांक शून्य तापमान होता है? कार्बन, एल्यूमिनियम, चीनी मिट्टी या मैग्नीज। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से जल्दी से कमेंट करके बताइए। इसका राइट आंसर हो जाएगा मैग्नीज। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कंडक्शन बैंड में इलेक्ट्रॉन्स को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? कंडक्शन बैंड होता है उसमें इलेक्ट्रॉन्स को किस नाम से जाना जाता है? फ्री इलेक्ट्रॉन्स के नाम से, बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के नाम से, प्रोटॉन्स के नाम से या इनमें से कोई नहीं। तो कंडक्शन बैंड होता है उसमें इलेक्ट्रॉन्स को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है, इसका दूसरा नाम क्या है?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्री इलेक्ट्रॉन्स के नाम से जाना जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Free electrons. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एलईडी बना होता है। एलईडी होता है लाइट एमिटिंग डायोड, यह किसका बना होता है? कार्बन से, जर्मेनियम से, सिलिकॉन से या गैलियम आर्सेनाइड से? तो राइट आंसर कौन सा होगा? क्वेश्चन क्या दे रखा है, एलईडी किसका बना होता है, किससे बना होता है? एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Light emitting diode. तो चलिए बताओ क्या होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा गैलियम आर्सेनाइड से बना होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है एक न्यूटन मीटर बराबर होता है। एक न्यूटन मीटर किसके बराबर होता है? एक जूल सेकंड के, एक वोल्ट एम्पियर के, एक वाट के या एक जूल के? तो राइट आंसर बताओ एक न्यूटन मीटर किसके बराबर होता है? अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक जूल के बराबर होता है। एक न्यूटन मीटर किसके बराबर होता है? एक जूल के बराबर होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा इलेक्ट्रोप्लेटिंग किस में काम नहीं आता है? धातु को कठोर होने में, धातु को जंग से बचाने में, या धातु की सतह को अच्छी तरह से चमकाने में, या चमक दिखाई देने में। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन दे रखा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग किसमें काम नहीं आता है। क्या पूछ रहा है इसमें? किसमें काम नहीं आता है। इसमें ये नहीं पूछ रहा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग किसमें काम आता है, नहीं, इसमें ये पूछ रहा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग किसमें काम नहीं आता है। तो नहीं को बताना है, जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा धातु को कठोर होने में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? धातु को कठोर होने में इलेक्ट्रोप्लेटिंग कोई भी काम नहीं आता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा रनिंग वाइंडिंग व स्टार्टिंग वाइंडिंग ज़्यादातर की जाती है। रनिंग वाइंडिंग व स्टार्टिंग वाइंडिंग ज़्यादातर कहाँ उपयोग की जाती है? स्लिप्ड फेज मोटर में, capacitor start capacitor run motor में, सी दे रखा स्थायी कैपेसिटर मोटर में, डी दे रखा उपरोक्त सभी में। तो रनिंग वाइंडिंग व स्टार्टिंग वाइंडिंग ज़्यादातर की जाती है, किसमें की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्लिप्ड फेज मोटर में भी, capacitor start capacitor run motor में भी, व स्थायी कैपेसिटर मोटर में भी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है शक्ति गुणांक सुधारने के लिए कैपेसिटर को किस प्रकार से जोड़ा जाता है? पावर फैक्टर को सुधारने के लिए कैपेसिटर को किस प्रकार से जोड़ा जाता है? सरणी क्रम में, समानांतर क्रम में, मिश्रित क्रम में या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों शक्ति गुणांक को सुधारने के लिए कैपेसिटर को हमेशा किसमें जोड़ना चाहिए? समानांतर क्रम में। राइट आंसर होगा option number B. Right answer क्या हो जाएगा? Option B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा सोल्डरिंग आयरन के बिट निर्माण में प्रयोग किया जाता है, टंगस्टन, नाइक्रोम, एल्यूमिनियम या तांबा। तो सोल्डरिंग आयरन के बिट के निर्माण के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कॉपर का। राइट आंसर क्या होगा? तांबा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा सब जब संधारित्र को पूरी तरह आवेशित कर दिया जाता है तो परिपथ में धारा का मान क्या होता है? जब कैपेसिटर को पूरी तरह से आवेशित कर दिया जाता है तो उस परिपथ में धारा का मान क्या होगा? शून्य होगा, न्यूनतम होगा, अधिकतम होगा या इनमें से कोई नहीं? तो जल्दी से बताओ इन चारों ऑप्शनों में से राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य होगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा मोटर की उच्चतम बलागुण निर्भर करता है स्टेटर प्रतिरोध पर, सप्लाई वोल्टेज पर, रोटर परिपथ के प्रतिरोध पर या उपरोक्त सभी। तो रो मोटर की उच्चतम बलागुण निर्भर करता है किस पर करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा रोटर परिपथ के प्रतिरोध पर। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक ऑटो ट्रांसफार्मर में प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग एक साथ कैसे जुड़ी होती है? चुंबकीय रूप से, विद्युतीय रूप से, ये वह भी दोनों, डी दे रखा अप्रत्यक्ष रूप से। तो इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा? एक ऑटो ट्रांसफार्मर में प्राथमिक और द्वितीयक वाइंडिंग एक साथ कैसे जुड़ी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चुंबकीय रूप से भी और विद्युतीय रूप से भी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए व बी दोनों। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जब किसी धारावाही चालक में धारा प्रवाहित हो रही हो और उसके पास कंपास की सुई लेकर आते हैं तो क्या होता है? जब किसी धारावाही चालक में धारा प्रवाहित हो रही हो और उसके पास में कंपास की सुई को लेकर आते हैं तो उसमें क्या होता है? ऑप्शन ए दे रखा धारा के कारण कंपास की सुई में विक्षेप आता है, बी दे रखा चुंबकीय बल रेखाओं के कारण कंपास की सुई में विक्षेप आता है, सी दे रखा उपरोक्त दोनों, डी दे रखा उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या हुआ? यह मिसप्रिंट है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जब किसी धारावाही चालक में धारा प्रवाहित हो रही हो और उसके पास में कंपास की सुई लेकर आते हैं तो उसमें चुंबकीय बल रेखाओं के कारण कंपास की सुई में विक्षेप आता है। उसमें क्या आता है? विक्षेप आता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा तुल्यकालिक मोटर में पोल की संख्या दर्शाने वाला कारक क्या होता है? तुल्यकालिक मोटर में पोल की संख्या दर्शाने वाला कारक क्या होता है? गति और वोल्टेज, आपूर्ति आवृत्ति और गति, आवृत्ति और वोल्टेज, सॉरी आवृत्ति और धारा, डी दे रखा धारा और वोल्टेज। तो तुल्यकालिक मोटर में पोल की संख्या, किसकी संख्या? पोल्स की संख्या को दर्शाने वाला कारक क्या होता है? फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आवृत्ति और गति। राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपूर्ति, आवृत्ति और गति। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एमसीबी में खंभों की संख्या होती है दो खंभे, चार खंभे, तीन खंभे या पांच खंभे। तो एमसीबी होता है उसमें खंभों की संख्या बतानी है। एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Miniature circuit breaker. तो मिनिएचर सर्किट ब्रेकर में खंभों की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चार खंभे होते हैं। राइट आंसर क्या होगा? चार पोल। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जीनर डायोड में ब्रेकडाउन उत्पन्न करने वाला सिद्धांत निम्न में से क्या कहलाता है? जीनर डायोड होता है उसमें ब्रेकडाउन उत्पन्न करने वाला सिद्धांत क्या कहलाता है? एवलांच प्रभाव, होल प्रभाव, ब्रेकडाउन प्रभाव या सीबेक प्रभाव। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? जल्दी से कमेंट करके बताइए, फटाफट बताना है क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एवलांच प्रभाव। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है फोटोकॉपी मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? चुंबकीय प्रभाव, करंट का ताप प्रभाव, पेल्टियर प्रभाव या इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रभाव। तो फोटोकॉपी मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रभाव। फोटोकॉपी की मशीन होती है वह इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रभाव पर कार्य करती है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा साधारण तथा समतल कार्यों के लिए किस रेती का इस्तेमाल करते हैं? साधारण और समतल कार्यों के लिए किस रेती का इस्तेमाल करते हैं? गोलाकार, वर्गाकार, फ्लैट या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। साधारण और समतल कार्य के लिए बताना है रेती कौन सी इस्तेमाल करेंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्लैट रेती। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा विद्युत धारा में वास्तविक शक्ति और शक्ति के अनुपात को क्या कहा जाता है? वास्तविक शक्ति और शक्ति के अनुपात को क्या कहा जाता है? आवृत्ति, आकृति घटक, शिखर घटक या शक्ति घटक। तो राइट आंसर क्या होगा इनमें से? तो दोस्तों विद्युत धारा में वास्तविक शक्ति और शक्ति के अनुपात को शक्ति घटक कहते हैं। क्या कहते हैं? शक्ति घटक। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा संचरण लाइन के उप स्टेशन सिरे पर मुख्यतः कि, किस प्रकार का संयोजन प्रयुक्त किया जाता है? Star star, delta delta, star delta, delta star. तो राइट आंसर कौन सा होगा? संचरण लाइन के उप स्टेशन सिरे पर मुख्यतः किस प्रकार का संयोजन प्रयुक्त किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टार डेल्टा। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्न में से किसके लिए उच्चतम स्तर की प्रदीप्ति की आवश्यकता होगी? प्रूफ रीडिंग, शयन कक्ष, अस्पताल कक्ष, रेलवे प्लेटफॉर्म। तो इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा? इनमें से उच्चतम स्तर की प्रदीप्ति अर्थात इल्यूमिनेशन की आवश्यकता किसमें होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रूफ रीडिंग में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, घरेलू वायरिंग और छोटी इकाइयों के लिए सुरक्षा उपायों हेतु निम्न में से किसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए? एमसीबी का, एसीबी का, ओसीबी का या एमसीसीबी का? तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों घरेलू वायरिंग और छोटी इकाइयों के लिए सुरक्षा उपाय के लिए एमसी एमसीबी का इस्तेमाल करते हैं। एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? Miniature circuit breaker. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, फोटोकॉपी मशीन किस सिद्धांत पर काम करती है? तो यह क्वेश्चन रिपीट है, इसका राइट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रभाव। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एमीटर में हमेशा क्या होना चाहिए? एमीटर होता है उसमें हमेशा क्या होना चाहिए? उच्च प्रतिरोध, कम प्रतिरोध, कम वोल्टेज या उच्च वोल्टेज। तो एमीटर होता है उसमें हमेशा क्या होना चाहिए? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार एग्जामों में पूछा जा चुका है और पूछा जाता है। तो फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कम प्रतिरोध होना चाहिए। एमीटर में हमेशा क्या होना चाहिए? कम प्रतिरोध होना चाहिए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए। Thank you.